Very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, बिहार में बीपीएससी के माध्यम से सात तारीख से आपकी परीक्षा शुरू हुई है और सात बारह को जो परीक्षा हुई है आपके हेडमास्टर की और संगीत कला की, जो कि कक्षा नौ से दस के लिए हुई है, उसका बुकलेट आपको दिया गया है और साथ ही साथ उस बुकलेट के साथ साथ आपको एक प्रोविजनल आंसर की भी प्रोवाइड कर दिया गया है। तो ये एक अच्छी खबर है, यहाँ पर देख सकते हैं जो भी छात्र हेडमास्टर के लिए और साथ ही साथ यहाँ पर जो है संगीत कला के लिए एग्जाम दिए थे सात दिसंबर को, उनके लिए ये अपडेट आया हुआ है। अब छात्र आज जो एग्जाम दिए हैं यानी कि आठ बारह को जो एग्जाम दिए हैं, इसका भी आंसर की जल्द ही आपको एक से दो दिन के अंदर जो है प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको बता दें कि कक्षा नौ से दस के लिए जो संगीत कला और यहाँ पे जो हेडमास्टर की वैकेंसी को लेकर यहाँ पे फॉर्म भरे थे, एग्जाम दिए हैं, उनके लिए ये आंसर की दे दिया गया है। तो पहले बुकलेट को यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और फिर उसके बाद जो है प्रोविजनल आंसर की को यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। दोनों ही डाउनलोड करने के बाद आपको करना क्या है, तो आपको अपने आंसर्स को मिलाने हैं, क्योंकि ये प्रोविजनल आंसर की है। हो सकता है कि इसमें आंसर कुछ गलत दिए हों तो आपको आपत्ति भी करने का मौका दिया जाएगा। जी हाँ, आपको बता दें कि यहाँ पे ऑब्जेक्शन करने का भी मौका दिया जाएगा, लेकिन अभी आपको करना क्या है कि इन क्वेश्चंस को, इन आंसर्स को मिलाना है। तो देखिए आपका बुकलेट कैसा दिख रहा है हेडमास्टर की वैकेंसी को लेकर अगर देखें हम तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और ये देखिए यहाँ पे जो है आपका ये जो अपडेट आया हुआ है ये हेडमास्टर की वैकेंसीज को लेकर है, जहाँ पर आपने इसका एग्जाम दिया है। ये कुछ इंस्ट्रक्शन आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे और ये आपके वो क्वेश्चंस हैं जो कि आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे जो दिए गए हैं, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर भी दे दिए गए हैं, तो आप लोग चेक कर सकते हैं। तीस क्वेश्चन तक जो है आपके लैंग्वेज का पेपर था, फिर जनरल स्टडी का इकतीस से स्टार्ट था। यहाँ पर जो भी छात्र प्रिंसिपल के लिए आवेदन किए थे, अब अपने क्वेश्चंस को यहाँ पे मिला लीजिएगा, कौन-कौन से क्वेश्चंस के आंसर क्या-क्या दिए गए हैं। अब देखिए जो आंसर्स के दिए गए हैं यहाँ पे दिए गए हैं, तो इसको भी हमने यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लिया है। इसको भी हम लोग डाउनलोड करके यहाँ पे आंसर मिलाने का प्रयास करेंगे। तो ये एक ही दिन परीक्षा हुआ है हेडमास्टर का, इसलिए आपको यहाँ पे जो है नॉर्मलाइजेशन वाला फॉर्मूला यहाँ पे लागू नहीं होगा, एक ही शिफ्ट में एक ही दिन हुआ है इसलिए। अब आपको यहाँ पे उस बुकलेट सीरीज को मिलाना है ए, बी और सी और डी जो भी आपका है, और क्वेश्चन नंबर दिए गए, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन है और जो बुकलेट सीरीज ए में आपका आंसर है उसका सी होगा, जो बुकलेट सीरीज बी में है उसका भी आंसर सी होगा, जो बुकलेट सीरीज सी में है उसका आंसर बी होगा, और जो बुकलेट सीरीज डी है उसका आंसर बी होगा पहले क्वेश्चन का।
तो ये ऐसे करके आपको जो है अपने आंसर्स को मिलाना है। यहाँ पे टोटल आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन का आंसर दिया गया है, है ना, जो कि आपकी परीक्षा में डेढ़ सौ प्रश्नों को पूछा गया था। तो आपको जो है अपने आंसर्स को पहले मिला लेना है। अगर आपको लगता है कि हाँ कोई क्वेश्चन जो है यहाँ पर गलत है यानी कि रॉन्ग है, तो उसको आप लोग टिक मार्क करके रख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट करके। जैसे ही यहाँ पे लिंक दिया जाएगा आप लोगों के लिए ऑब्जेक्शन करने को लेकर, है ना, जैसे ही ऑब्जेक्शन करने को दिया जाएगा आपको वहाँ पे ऑब्जेक्शंस करने होंगे। पहली बार जो ऑब्जेक्शन करने का मौका मिलेगा उसके लिए कोई फीस चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। लेकिन फिर जब आंसर की दोबारा जारी होगा, है ना, सेकेंड प्रोविजनल आंसर की भी इसका जारी होगा जैसे कि पिछली बार किया गया था, तो जो सेकेंड प्रोविजनल आंसर की जारी किया जाएगा उसमें फिर अगर आपको लगता है कि हाँ कोई क्वेश्चन का आंसर गलत है तो आपको वहां पे फिर फीस चार्ज भी किया जाएगा उसके लिए आपत्ति करने को लेकर सेकेंड टर्म में। और फिर भी अगर आपको लगता है कि उसके बाद भी कोई आंसर आता है, जैसे कि प्रोविजनल आंसर आ गया और फाइनल आंसर आ गया सेकेंड, जो मान लीजिए कि आपको मौका दिया गया और सेकेंड प्रोविजनल आंसर की भी इन्होंने जारी कर दिया, और फिर भी अगर लगता है कि कोई क्वेश्चन अभी छूट गया है और वो क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है यहाँ पर आंसर की में, तो क्या किया जाएगा, आपको जो है एक बार मौका दिया जाएगा कि आप जो है जो क्वेश्चन सेट किए हैं वैसे अधिकारी या जो भी कर्मचारी उनके साथ बैठकर या जो भी यहाँ पर इसके विशेषज्ञ होंगे उनके साथ बैठकर जो है ये चीज़ें आप लोग डिस्कस भी कर सकते हैं अगर आपको क्वेश्चन गलत लगता है तो। तो ये सारे मौके आपको मिलेंगे यहाँ पे ये ऐसे ही, और ये आंसर की दे दिया गया है और आपका साथ ही साथ प्रोविजनल आंसर की के साथ साथ क्या दिया गया है तो बुकलेट सीरीज दिए गए हैं। तो आपको यहाँ से करना यही है। आज का ये अपडेट अभी अभी थोड़ी देर पहले जारी किया गया है बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जो जो अपडेट आता रहेगा हम आप तक साझा करते रहेंगे अपने चैनल के माध्यम से। अभी के लिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।